दैसा कर्म होता है वैसा उसका जिवन होता है अपने सबसे खास्ते दोखा खाने के बाद लोग चाहा कर भी किसी पर संपुलन प्रतिशत वरोसा नहीं कर पाते हैं यही सत्य है मनुष्य का जिवन केवल उसके कर्मों पर चलता है दैसा कर्म होता है वैसा उसका जिवन होता है भगवान स्रीकुष्ण जी कहते हैं कि हमें किसी से भी अधा प्यार नहीं करना चाहिए हमारा किसी के प्रती अधा प्यार हमें कभी आगे बढ़ने नहीं देता आधिक प्रेम भीव्यक्ति को बुद्धीन कर देता है अनुमान मन की कलपड़ा है और अनुभव जिन्दगी का सबग है सच्ची खुशी तभी होती है जब आपकी सोच कतन और कर्म में समानता हो जिवन में कभी निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि कमदुर आपका वक्त हो आप नहीं जैसा तेल समप्त हो जाने पर दिपक बुझ जाता है उसी प्रकार कर्म के शीन हो जाने पर भाग्य भी नश्ट हो जाता है मौन सबसे अच्चा उतर है किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो आपकी सब्द को महत्व नहीं देता मनुष्य जन्म लेता है तो उसके पास सासे तो होती है पर कोई नाम नहीं होता जब मुत्य होती है तो उसके पास नाम तो होता है पर सासे नहीं होती है इसी सास और नाम के बीच की यात्रा को जियोन कहीती है न किसी के अभाव में जियो न किसी के प्रभाव में जियो या जिन्दगी है आपकी अपने सबाव में किसी के प्रती मन में क्रोध लिये रहने की अपिक्षा उसे तुरंत प्रकट कर देना अधिक अच्छा है दैशे शन्बर में जल जाना देर तक सुलगने से अधिक अच्छा है इंसान चाहे जितना भी खूद को विस्त रख ले जिससे हो प्रेम करता है उसकी यादों से नहीं रुकता आज यदि बुरा चल रहा है तो कल अवश्य अच्छा आएगा आप केवल निश्वार्त भाव से कर्म किजिए और वहीं आपके हाथ में हैं हमारी आस्ता की परिशा तब होती है जब हम जो चाहे ओ न मिले और फीर भी हमारे दिल से प्रबु के लिए शुक्रे ही दया होनी चाहिए कमजोरी नहीं ज्यान होना चाहिए अहंकार नहीं जिस व्यक्ति के विचर मेले है जो लापरवा है और दोके से भरा हुआ है कोई भी कुछ भी बोला सोयम को शांत को रखो दुप कितनी ही तेज हो समुद्र सुका नहीं करते हैं मन की गतिविदियो हो श् अगर तुम अपना कल्यान करना चाहते हो तुम, दोस लगातर एक शाधन की इस तरह प्रयोग कर सकें तभी कार्य कर रही है। तुम उसके लिए शोक करते हो जो शोक करने की योगे नहीं और फिर भी न्यान की बाते करते हो बुद्धिमान व्यक्ति ना जिविद और ना ही व्रुत व्यक्ति के लिए शोक करते हैं तुम अपनी पिड़ा के लिए सवसार को दोस मत दो अपने मन को समझाओ तुमारे मन का परिवर्तन ही तुमारा दुखों का अंत है अगर तुम अपना कल्यान करना चाहते हो तो सभी तरह के उब्दशो सभी धर्म को छोड़ कर मेरी शरण में आ जाओ मैं तुम्हें मुक्ति प्रदान करूँगा सुक दुख का आना जाना सर्दी गर्मी की आने जाने की जैसा ही है इसलिए सहन करना सिखना ही उचित है धर्म चाहे जो भी हो अच्छे इंसान बनो इसलिए हमारे कर्म का होगा धर्म का नहीं तुमारा मोग रस्ता होकर अपने कर्तेव पत से हड़ जाना मुर्कत है क्योंकि इससे ना तो तुम सुर्ग की प्राप्ति होगी और ना ही तुमारी किर्थी बढ़ेगी बुरा वक्त आपको जिन्दगी के उन सच के सामना करवाता है जिनका अपने अच्छ वक्त में भी कभी ख्याल भी नहीं किया होता है किसी दुसरे के जिवन के साथ पुर्ण रूप से जिने से अच्छ है कि हम अपने समय के भाग्य के अनुसर अपुर्ण जिए जिवन को भगवान से जोड़ दो सब भगवान पर छोड़ दो शांत रहना सही है पर गलत हो तो तब नहीं जै रादे कृष्णा